श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
जय श्री कृष्णा लवली फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष और एडिशनल जानकारी। तो लवली फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं, डिस्कस करते हैं कि वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग घर के या प्रॉपर्टी के ईशान कोण में, ईस्ट नॉर्थ कॉर्नर में शौचालय क्यों नहीं होना चाहिए और यदि है तो इसका क्या क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ता दिखाई देगा, आइए जानते हैं। दोस्तों, यदि आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी जल्दी से बटन सब्सक्राइब का दबा दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को भी साथ के साथ ऑल को सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की और भी बहुत सारी ढेर सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, चाहे वो astrology से रिलेटेड हो, चाहे वो वास्तुशास्त्र के टिप्स हो या वास्तुशास्त्र से संबंधित बहुत ही एडिशनल जानकारियां हो, वो सभी आपको प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। मित्रों, वास्तु आपको वास्तु पुरुष की स्थापना अधिकतर लोगों के घर में ईशान कोण में ही होती है और भी कॉर्नर्स में होती है, जैसे कि आग्नेय, नैऋत्य, वायव्य, ईशान। तो सभी में हर मंथ के अकॉर्डिंग हर तीन महीने में अलग डायरेक्शन हो जाती है वास्तु की। वास्तु रखने के जो कलश रखते हैं शिलान्यास, तो हर तीन महीनों में वो चेंज हो जाती है। तो उसी प्रकार से ज्यादातर लोगों लोगों की जो वास्तु होता है वो ईशान कोण में होता है, यानी कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में। तो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर जो है वो बहुत ही शुभ माना जाता है हमारे वास्तुशास्त्र के अंदर, जहां पर कि वास्तु का जो सिर होता है, हाथ होते हैं, डायरेक्शन होती है ट्रायंगल में, वो ईशान कोण की तरफ होती है। ईशान कोण सूर्य के अकॉर्डिंग हर कोना एक अलग और पॉजिटिव एनर्जी को देता है। ईशान कोण में वास्तु का निवास विशेष रूप से होता है।
इसीलिए वास्तु कौन है? वास्तु पुरुष कहा जाता है। तो वास्तु पुरुष भगवान नारायण को ही कहा जाता है। वास्तु यानी कि वासु, वसुदेव सुतम देवम कंस चाणूरमर्दनम देवकी परमानंदम वंदे विष्णुम जगतगुरुम। वो विराट पुरुष ही भगवान नारायण ही वास्तु हैं, वासुदेव ही वास्तु है। इसीलिए वो वास्तु पुरुष का भूमि पर ईशान कोण में विशेष रूप से प्रतिष्ठा है, प्रभाव है। इसीलिए वास्तु देवता देवता समस्त आपकी पृथ्वी पर, भूमंडल पर, पृथ्वी के टुकड़े पर, प्लॉट पर, मकान पर वहीं से पूरा आधिपत्य रखते हैं। वास्तु कोना पूरे प्लॉट का जो कॉर्नर है उत्तर ईस्ट, वो कॉर्नर यानी कि ईशान कोण बहुत ही ज्यादा महत्व रखता है। घर में पूरी धन संपदा, दीर्घायु, आपके पद, आपकी प्रतिष्ठा, आपके जीवन में जो सुख होने चाहिए उन सभी सुखों को, इन सभी फैसिलिटीज को वास्तु ईशान कोण से बरकरार रखता है। इसीलिए यूं माने कि भगवान का वास है ईशान कोण में। ईशा वास्यमिदम सर्वम, ईशा वो परमात्मा का वास होता है ईशान कोण में। वैसे तो कण कण में भगवान है, लेकिन कण कण में भगवान अलग अलग दृष्टिकोण से और अलग अलग प्रभाव को देने वाला है। अब किसी कण में यदि भूत प्रेत भी रहते हो तो वो भी तो भगवान ही है, क्योंकि हर आत्मा परमात्मा है, परमात्मा से हर आत्मा निकली है, तो वो भूत भी भगवान है। लेकिन वो भगवान फिर अपने स्टाइल से देते हैं फल, है ना, भूत है। और देवता भी भगवान के ही अंश हैं, लेकिन देवता फिर अपने स्टाइल से देते हैं। तो अपना अपना कर्म और अपनी अपनी प्रकृति है, वो उस हिसाब से करते हैं। अब देवता होंगे तो वो ऐसे ऐसे फल देंगे, आयुष्मान भव। और वही भगवान जब भूत रूप में होते हैं तो वो गला पकड़ते हैं रात को फिर <laughs> है ना। तो ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन विशेष रूप से कहने का मतलब है कि वो किस प्रवृत्ति में, अब वो देवता प्रवृत्ति में, विष्णु प्रवृत्ति में, भगवान प्रवृत्ति में, ईशान में निवास करते हैं।
तो वो ईशान के रूप में, देव के रूप में वहां से फल दे रहे हैं। तो इसलिए ईशान कोण हमारी हमारी प्रॉपर्टी का शुद्ध, साफ, सुगंधित और अट्रैक्टिव होना चाहिए, प्रकाशित होना चाहिए, सुंदर होना चाहिए। इसलिए दोस्तों ईशान कोण में कई लोग ऐसे होते हैं गलती के कारण जो है या तो सीढ़ियां निकाल देते हैं जो खराब है घर के लिए, घर के मेंबर्स के लिए। दूसरा, या तो ishan kon me toilet बना देते हैं, वॉशरूम बना लेते हैं। तो वॉशरूम टॉयलेट जो है वो ईशान कोण में सबसे ज्यादा प्रभावित और सबसे ज्यादा दुखी कर देने वाली बात है। जिनके घर में भी ईशान कोण में यदि टॉयलेट बना हो, बाथरूम बना हो, तो दोस्तों वहां पर जो है या सीढ़ी बनी हो और स्पेशली वॉशरूम बनाओ, वॉशरूम टॉयलेट, तो वो बहुत ही नेगेटिव एनर्जी देता है, बहुत ही नेगेटिव इफेक्ट करता है ऐसे लोगों पर जो लोग उस घर के ऑनर हैं या उस घर में जो जो रह रहे हैं। ईशान कोण में जिस घर में भी टॉयलेट है, समझो उस घर में पूरे तरीके से प्रतिदिन हमेशा दुर्घटनाएं होंगी, बीमारी हमेशा राज करेगी। ऐसे घर से बीमारी कभी जाती नहीं है और और बीमारी वास करती रहती है। नित्य निरंतर व्यक्ति को जो है बीमार, इस तरह की प्रॉब्लम्स। ऐसे घरों में आयु भी कम होती है, व्यक्ति की आयु जो है वो बहुत कम हो जाती है, दीर्घायु नहीं होती, उत्तम आयु नहीं होती, बहुत कम आयु होती है। साथ में घर में जो पैसा होता है वो अच्छे काम में नहीं होता। ऐ सबसे पहले तो ईशान कोण में जिनके भी वॉशरूम टॉयलेट वगैरह होती है, उनके घर का स्रोत जो है, इनकम सोर्सेज जो है वो बंद हो जाते हैं, काम धंधा डाउन आ जाता है, मतलब खत्म, बर्बाद, कुल मिला के मतलब हर तरीके से बर्बाद हो जाते हैं। और शरीर से भी प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स होती है, बीमारी बीमारी बनी रहती है, दुखी हो जाते हैं, जिंदगी से परेशान हो जाते हैं। अकाल मृत्यु भी होती है, ये ध्यान रखिएगा। ईशान कोण में इसीलिए टॉयलेट, बाथरूम, वॉशरूम नहीं होना चाहिए किसी भी सिचुएशन में। प्रॉब्लम्स मैंने आपको बता दी। यदि आपके घर में भी या किसी के घर में भी यदि ईशान में हो तो वहां पर जो है टॉयलेट हो सके तो तुड़वा देना चाहिए।
वहां से टॉयलेट सीट हटा करके उसे सब वहां से हटा देना चाहिए, वॉशरूम तुड़वाना तुड़वा देना चाहिए, साफ सुथरा उसे कर देना चाहिए। इसलिए कोशिश करें कि वहां से टॉयलेट वगैरह हटवा करके, सबसे पहला उपाय तो यही है, अगर हटवा दे तो बहुत अच्छा है। ईशान कोण को हमेशा साफ सुथरा रखें। चाहे तो आप ईशान कोण में मंदिर की स्थापना कर सकते हैं अपने, यदि मंदिर नहीं बनता तो वहां पर एक आध फोटो भगवान की लगा दीजिए, नहीं लगा सकते तो ईशान कोण को हमेशा, एक तो ईशान कोण में यदि कोई खिड़की हो तो ज्यादा बेहतर है, खिड़की से हवा आने दें, खोल के रखें खिड़की को। ईशान कोण को यानी कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर को हमेशा, ईशान कोण यानी कि नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर को हमेशा सजा कर रखें, सुंदर सुंदर चीजें, लड़ियां, अच्छे गमले, सुंदर फूल, धूप जला कर रखें। ईशान कोण में दीपक जलना चाहिए उसको, उसकी शुद्धि के, के लिए सुगंधित अगरबत्ती इस तरीके से लगा के रखिए। ईशान कोण में मनी प्लांट लगा सकते हैं। ईशान कोण में आ, सजाने वाली मतलब सुंदर चमकीली चीजें रख सकते हैं, फ्लावर्स, गमले वगैरह सुंदर से ईशान कोण को आ, आप रखिए। यदि जिनके घर में इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं, या फिर ईशान कोण टॉयलेट नहीं भी है, खराब वैसे ही गंदगी भरी पड़ी है, कुछ ना कुछ उल्टा सीधा वहां फेंक रखा है, तो ईशान कोण को ऐसा मत, जिनके भी घर का ईशान कोण खराब होगा, चाहे वो टॉयलेट बनी होगी तो खराब होगा, या फिर वैसे भी गंदगी भरी है तो घर में इस तरह की प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी, जो जो मैंने आपको प्रॉब्लम्स गिनाई है। इसीलिए ईशान कोण को शुद्ध रखें, अच्छा रखें, साफ सुथरा बनाकर रखें। फिर भी यदि टॉयलेट नहीं हटा सकते वहां से, अब टॉयलेट है तो साफ तो रख नहीं सकते, टॉयलेट तो टॉयलेट ही है, क्या साफ रखेंगे उसे, दीपक नहीं जला सकते, टॉयलेट है जब तक। ये सब तो टॉयलेट हटने के बाद ही होगा, वॉशरूम हटने के बाद ही होगा ईशान से। और अगर नहीं हटा सकते तो फिर आपको जो है प्रॉपर तरीके से यदि आपको अच्छा इलाज करना है, अच्छा प्रभाव देखना है, बीमारी इत्यादि दूर करनी है, तो दोस्तों फिर आपको चाहिए कि आप इसका वैदिक रूप से प्रॉपर तरीके से यदि हमेशा के लिए दूर करनी है सारी प्रॉब्लम्स, तो वैदिक उपचार वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग आपको बताएंगे आपको क्या करना है, क्योंकि आपके घर के डायरेक्शन के अकॉर्डिंग एक इंच भी डायरेक्शन इधर उधर है ईशान में इधर उधर, तो उसका उपाय अलग होता है, आपके अकॉर्डिंग, आपके घर के अकॉर्डिंग वो अलग हो जाएगा।
इसीलिए इसके लिए जरूरी है कि आपका घर देखा जाए, विजिट किया जाए, क्योंकि जब तक आपका घर नहीं देखेंगे, विजिट नहीं करेंगे, आपका नक्शा नहीं देखेंगे, तब तक वहां पर आपके अकॉर्डिंग उपाय बताना हमारे लिए कठिन होता है। लेकिन जैसे ही पता लग जाएगा तो हम आपको उपाय बता सकते हैं कि इसके लिए हमेशा परेशानी दूरी करने के लिए क्या solution होना चाहिए आपके घर के अकॉर्डिंग, आपके प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, चाहे वो आपकी दुकान है, मकान है, फैक्ट्री, कंपनी, कुछ भी है, उसके अकॉर्डिंग आप जान सकते हैं। उसके लिए आप हमें जो है हमारे इन नंबर्स पर कॉल करके अपॉइंटमेंट सेट करेंगे और उसके बाद जो है आपसे हम बात करेंगे। दोस्तों, इस प्रकार से आपको ईशान को अच्छा रखना चाहिए। तब तक टेम्परेरी उपाय के लिए टिप्स मैं आपको बताता हूं। यदि ईशान में यदि टॉयलेट है तो ईशान कोण की जो दीवार है वहां पर कोशिश करें कि उस दीवार पर एक आध कोई मनी प्लांट, अच्छा कोई फ्लावर साथ के साथ लगा कर रखें। बाथरूम के बाहर, बाथरूम के अंदर भी आप जो है कोई फ्लावर रख सकते हैं इस बिल्कुल कॉर्नर पर, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पर सजा कर रखें उसे। या फिर जो है आप जो है टॉयलेट के बाहर साफ सफाई अच्छी रखें, टॉयलेट को हमेशा साफ रखें और जो टॉयलेट सीट है उस सीट के ऊपर जो बॉक्स होता है या वहां पर कोई जगह खाली हो तो वहां पर जो है आप सिस्टर्न के ऊपर या फिर वहां पर जो जगह हो वहां पर एक जो कांच का बाउल होता है उसमें जो है गारे वाला नमक, जो पत्थर वाला नमक होता है व्हाइट कलर का, वो नमक भर कर रखें तो वो वहां की जो नेगेटिव एनर्जी है उसे एब्जॉर्ब करेगा। नेगेटिव एनर्जी को वो नमक एब्जॉर्ब करके आपको काफी हद तक आपके उस नेगेटिव प्रभाव को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट कर सकता है। साथ ही में उस वॉल का अंदर का बाहर का कलर जो है आप व्हाइट कलर या फिर येलो कलर करवाएं, अच्छा रहेगा। और आपके उस प्रॉपर्टी और ईशान कोण में बने टॉयलेट के अकॉर्डिंग यहां पर उपाय आपको मिलेगा, solution मिलेगा, जो कि उस स्थिति को, उस नक्शे को देख करके ही पता चलेगा। तो उसके लिए आप, आप अपॉइंटमेंट लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय Shri Krishna। Thanks for watching this video.